मध्य प्रदेश 24 दिसंबर 2019 मंगलवार। मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर के विषय में जो निकल के आ रही है दिनांक 24 दिसंबर 2019 मंगलवार से। तो कौन कौन सी खबरें हैं और क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से जो निकल के आ रही है। शिक्षा संवर्ग को सातवां वेतन के लिए आजाद अध्यापक संघ शिक्षा मंत्री से मिला। दोस्तों, आजाद अध्यापक शिक्षक संघ भोपाल के जिलाध्यक्ष मनीष कुमार शर्मा ने बताया कि शनिवार को प्रांताध्यक्ष भरत पटेल और प्रांतीय प्रवक्ता विनय कनौजिया के संरक्षण में एक प्रतिनिधिमंडल स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी और जिम्मेदार अधिकारियों से मिला। उनसे शिकायत कर कहा गया कि अध्यापक संवर्ग ने से शिक्षक संवर्ग में शामिल हुए लोक सेवकों को सातवें वेतन के अनुसार वेतन कई विकास खंडों में भुगतान नहीं हुआ है। कुछ ब्लॉकों में अब तक बिल सबमिट किया गया है जब तक बजट ही खत्म हो गया था। आज तक संकुलों के कई अध्यापक, शिक्षक, अतिथि शिक्षकों को वेतन नहीं मिला है। ना ही छठवें वेतन की दूसरी किस्त डीए एरियर, ना ही शिक्षा कर्मियों को तीन वेतन वृद्धि का लाभ और ना ही क्रमोन्नति, वेतनमान एवं अन्य स्वयं स्वायत्तों का भुगतान किया गया है, जिनकी जबकि इसके आदेश पूर्व में ही जिम्मेदार अधिकारियों ने कर चुके हैं। इसकी भी शिकायत की गई कि और अनुकंपा नियुक्ति पर विस्तृत चर्चा की गई। शिक्षा मंत्री जी ने भरत पटेल जी एवं प्रतिनिधिमंडल को अस्वस्थ आश्वासन दिया है कि समस्त समस्याओं का समाधान जल्द ही कर दिया जाएगा। संघ के प्रांताध्यक्ष भरत पटेल जी का कहना है कि हमारे हमने मंत्री जी एवं जिम्मेदार अधिकारियों को समस्याओं से अवगत कराया दिया है। यदि ये समस्त समस्याएं नहीं हल हुई तब इन सभी समस्याओं को लेकर भोपाल में बहुत बड़ा आंदोलन बहुत जल्द किया जाएगा। इसकी तैयारी संघ के तरफ से की जा रही है। प्रतिनिधिमंडल में शामिल होने वाले भरत पटेल, विजय तिवारी, हरीश मिश्रा, विनय कनौजिया और गोविंद बिसेन, देवेंद्र पटेल, संतोष सोनी, मनीष शर्मा, मुकेश बरसैया, दर्शन और एवं अन्य लोक सेवक शामिल हुए थे। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। जबलपुर में हालात सामान्य, कर्फ्यू हटाया। दोस्तों, शुक्रवार को एसीसी और एनआरसी का विरोध प्रदर्शन करने के लिए हुई दौरान हुई हिंसा के दौरान लगाए गए कर्फ्यू को हटा दिया गया है। कलेक्टर ने इस बाबत आदेश जारी कर दिया है कि आदेश में धारा 144 लागू रहने की बात कही गई है। कलेक्टर भरत यादव एवं पुलिस अधीक्षक अमित सिंह ने आज सुबह मदार टेकरी, सिंधी कैंप, बहोराबाग और खेरमाई रद्दी चौकी, हनुमान ताल एवं गोहलपुर क्षेत्र का भ्रमण कर स्थिति का जायजा लिया। इसके पहले रविवार को शहर में हालात सामान्य रहे। चारों तरफ थाना क्षेत्रों में सात घंटे की कर्फ्यू में ढील दी गई थी। जबलपुर में तेजी से हालात सामान्य हो रहे हैं। जबलपुर प्रभावित गोहलपुर, हनुमानताल, कोतवाली, वाधारताल थाना क्षेत्रों में रविवार को जिला दंडाधिकारी भरत यादव ने दोपहर एक बजे से रात आठ बजे तक ढील दी है। इसे शनि, पहले शनिवार को भी डेढ़ घंटे की चरणबद्ध तरीके से छूट दी गई थी। गौरतलब गौरतलब है कि शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद शहर में हिंसा भड़क गई थी। उपद्रव भीड़ ने पुलिस पर पथराव करते हुए कई वाहनों में तोड़फोड़ और आगजनी कर शहर की फिजा बिगाड़ने का प्रयास किया था। इस मामले में हिंसा में शामिल और भड़काने वाले लोगों के खिलाफ गोहलपुरा में चार, आधारतला में दो और हनुमानताल में एक एफआईआर दर्ज हुई है, जिसमें सौ नामजद और 800 से अधिक अज्ञात लोगों को आरोपी बनाया गया है। अब तक तैंतीस लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं। कर्फ्यू में ढील देने से पहले कलेक्टर भरत यादव एवं एसपी अमित सिंह ने प्रभावित क्षेत्रों में कानून व्यवस्था की स्थिति का जायजा लिया। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। कलेक्टर ने शीतकालीन अवकाश में स्कूल खोलने के आदेश जारी किए। संघ कर्मचारी संघ नाराज। दोस्तों, मध्य प्रदेश में के छतरपुर में कलेक्टर श्री मोहित बुंदस ने शीतकालीन अवकाश में स्कूल खोलने के आदेश जारी कर दिए। स्कूल शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा 23 दिसंबर से 28 दिसंबर तक शीतकालीन अवकाश घोषित किया गया है। अवकाश छात्र और शिक्षक दोनों के लिए है, लेकिन छतरपुर कलेक्टर ने इस इन अवकाश के दिनों में 25 दिसंबर शासकीय अवकाश को छोड़कर स्पेशल क्लास लगाने का आदेश दिया है। राज्यपाल महोदय के आदेश अनुसार घोषित हुआ था अवकाश। तो बता दें कि स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा शीतकालीन अवकाश राज्यपाल महोदय के आदेश अनुसार एवं उनके नाम से जारी हुआ था। इसका सरल तात्पर्य यह है कि इस आदेश को बदला नहीं जा सकता, लेकिन कलेक्टर छतरपुर में बदल दिया गया। दिनांक 21 दिसंबर को पत्र क्रमांक 2181 के अनुसार प्रदेश में स्कूल शिक्षा विभाग में प्राथमिक माध्यमिक शालाओं में आगामी 6 से 8 जनवरी को दक्षता संवर्धन के तहत एंड एंड लाइन टेस्ट होना है। शीतकालीन अवकाश में कारण छात्रों का प्रदर्शन प्रभावी हो सकता है, इसलिए अवकाश के दिनों में स्पेशल क्लास लगाने के आदेश जारी किए गए हैं। कलेक्टर का आदेश नियम विरुद्ध और शासन की प्रतिष्ठा कमजोर करने वाला है, ये कहना है कर्मचारी संघ का। दोस्तों, मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ के प्रांत अध्यक्ष श्री मनोज तिवारी एवं प्रांत उपाध्यक्ष कन्हैया लाल लक्षकार ने बताया कि मध्य प्रदेश के छतरपुर कलेक्टर श्री बुंदस का उक्त आदेश प्रशासन द्वारा शासन को चुनौती देने एवं स्वेच्छाचार स्वेच्छाचारित है। सरकार को साजिश के तहत बदनाम करने का खुला षड्यंत्र है। शिक्षकों ने कहा, अन्य कर्मचारी शासकीय कर्मचारी के समान अवकाश स्वीकृत करें। दोस्तों, मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री माननीय श्री कमलनाथ जी एवं डॉक्टर प्रभुराम चौधरी जी, स्कूल शिक्षा मंत्री शासन भोपाल से मांग करता है कि शिक्षा विभाग को अवकाश विभाग सूची से विलोपित कर अन्य विभागों के कर्मचारियों के समान अर्जित अवकाश स्वीकृत की व्यवस्था कायम की जाए। वह अवकाश अवधि में शिक्षकों को रोका जाता है तो नियमानुसार अर्जित अवकाश स्वीकृति की घोषणा भी ऐसे आदेश में स्पष्ट होना चाहिए। कलेक्टर छतरपुर का आदेश शिक्षकों को प्रताड़ित, परेशान, बदनाम करने के साथ अतिवा जातिवाद शासन आदेश का अतिक्रमण करता है। इसमें अर्जित अवकाश का कोई उल्लेख नहीं है। जिले के तमाम शिक्षा अधिकारियों व जन शिक्षकों को निर्देश दिए गए हैं दिए हैं कि 10 विद्यालयों का प्रतिदिन निरीक्षण किया जाए। इससे शिक्षकों में भारी नाराजगी व आक्रोश व्याप्त है। इस आदेश में से षड्यंत्र के तहत सरकार के खिलाफ शिक्षकों को उकसाया जा रहा है। ये आदेश तत्काल प्रभाव से अपास्त किया जाए ताकि शिक्षकों को राहत मिले, मिल सके। पूर्व में घोषित अवकाश के चलते शिक्षकों के अपने परिवार के साथ कार्यक्रम निर्धारित किए हैं जो इससे प्रभावित हो सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। EPFO पैसा निकाल निकालना है और टैक्स भी बचाना है तो क्या करें। और यहाँ देखिए दोस्तों, एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन अर्थात कर्मचारी भविष्य निधि संगठन कर्मचारियों का भविष्य के लिए धन एकत्रित करता है। सामान्यतः यह धन संचय कर्मचारी के रिटायरमेंट के बाद के लिए होता है, परंतु कई बार ऐसे परिस्थितियां बन जाती हैं जब कर्मचारियों को निर्धारित न्यूनतम पाँच साल लॉक इन पीरियड से पहले संचित धन को विड्रॉल करना पड़ता है। पीएफ के रकम पर ब्याज टैक्स फ्री होता है, लेकिन नियम अनुसार ऐसी स्थिति में प्राप्त ब्याज पर टैक्स अदा करना पड़ता है। यहाँ हम आपको बताने बताएंगे कि किस तरह आप अपना टैक्स बचा सकते हैं, यानी किन स्थितियों पर पीएफ खाते का पर लगा लगता है टैक्स। दोस्तों, अगर पीएफ का पैसा ईपीएफ की सदस्यता के पाँच साल पहले होने से पहले निकाला जाता है तो पीएफ के पैसे का टैक्स लगता है। ईपीएफ में तीन तरीकों से योगदान होता है, कर्मचारी की ओर से और कंपनी की ओर से, और कर्मचारी और कंपनी दोनों के कंट्रीब्यूशन पर बन रहे हैं ब्याज से। पाँच साल पूरे होने से पहले पीएफ निकालने पर कंपनी की ओर से किए गए योगदान और उस पर उस पर आए ब्याज के पूरे टोटल पर टैक्स लगेगा। अगर सर्विस के पाँच साल पूरे होने के से पहले ईपीएफ का पैसा निकालता है तो इसमें दस प्रतिशत का टैक्स लगता है। अगर ऐसा व्यक्ति पीएफ निकालता है तो जिसका अमाउंट पचास हज़ार से कम है या उसकी कंपनी वो उसकी कंपनी बंद हो गई है तो उसको उससे किसी का तरह का पैसा नहीं लिया जाएगा। अगर पीएफ अकाउंट का पैसा पचास हज़ार से ज़्यादा है और सर्विस पाँच साल से कम है लेकिन सब्सक्राइबर की आय टैक्सेबल लिमिट से कम है तो वह फॉर्म फिफ्टीन जी या फॉर्म फिफ्टीन एच भर सकता है। फिफ्टीन एच फॉर्म वरिष्ठ नागरिकों नागरिकों और फिफ्टीन जी फॉर्म ऐसे लोगों के लिए जिनकी इनकम टैक्सेबल नहीं है। हालांकि कुछ मामलों में पीएफ खातों से पैसे निकालने में छूट मिलती है और इस, इस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है, जैसे मेडिकल इमरजेंसी पर घर खरीदना या फिर नौकरी छोड़ने पर। इन मामलों में पाँच साल वाला नियम लागू नहीं होता है और ना ही कोई टैक्स देना पड़ता है। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं पांच और अंतिम बड़े खबर के बारे में जो निकल के आ रही है। C T E T दो हज़ार उन्नीस आंसर शीट डाउनलोड ऐसे करें, ऑफिशियल डायरेक्ट लिंक यहाँ है। दोस्तों आपको बता दें केंद्रीय माध्यमिक शिक्षक बोर्ड अर्थात सीबीएसई आज केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की आंसर शीट जारी कर दी है। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की आंसर शीट देखने के लिए उम्मीदवार सी सी टी ई टी के website W W W dot C T E T dot N I C dot in देख सकते हैं। इसके डायरेक्ट जो है आप जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और C T E T C T E T दो हज़ार उन्नीस आपत्ति की लिस्ट, डेट एवं शुल्क दोस्तों पच्चीस दिसंबर तक आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। आंसर की वेबसाइट पर पच्चीस दिसंबर तक उपलब्ध रहेगी और उम्मीदवार एक हज़ार रुपये प्रति प्रश्न का भुगतान कर आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। उम्मीदवार रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ सबमिट करके आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें कि परीक्षा में उनतीस लाख से ज़्यादा उम्मीदवार ने हिस्सा लिया था। सीटीईटी की परीक्षा का आयोजन आठ दिसंबर को किया गया था। सीटीईटी परीक्षा में अंग्रेजी एवं गणित के सवालों में ने उम्मीदवारों को खासा परेशान किया है। आपको बता दें कि सीटीईटी की परीक्षा की आंसर की के साथ बोर्ड ओएमआर शीट भी जारी कर गई है। यह परीक्षा देश के एक सौ दस शहरों में बीस भाषाओं में आयोजित हुई थी। सीबीएसई हर साल दो बार सीटीईटी परीक्षा आयोजित करता है। पहली परीक्षा जुलाई और दूसरी परीक्षा दिसंबर के महीने में आयोजित की जाती है। सीटीईटी परीक्षा का मुख्य उद्देश्य सरकारी विद्यालयों में गुणवत्ता वाले तथा कुशल शिक्षकों की भर्ती करना होता है। यह परीक्षा दो हज़ार एक सौ चौवालीस केंद्र पर आयोजित की गई थी। सी से सी टी ई टी के पेपर एक में भाग होने लेने वाले सफल उम्मीदवार कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक के लिए होते हैं, होने वाले शिक्षक भर्ती के लिए योग्य माने जाते हैं, जबकि पेपर दो में बैठने वाले सफल उम्मीदवार कक्षा छः से आठवीं तक के लिए होने वाली परीक्षा भर्ती के लिए योग्य माने जाते हैं।
दर्शकों, ये थी कुछ जानकारी जो हम आप, हम आपके लिए लेकर आए थे मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर जो निकल के आ रही थी दिनांक 24 दिसंबर 2019 मंगलवार से। आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और इससे अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दर्शकों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर आते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।